Hello friends, myself Chinmay and you are watching MohantyStudy. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए SSC का जो स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम होने वाला था 2020 को, वो कोविड नाइन्टीन तरफ से पोस्टपोन होकर हो गई टेन टू ट्वेल्व सितंबर को। तो दिख-, दिखाती हूँ मैं एक एक करके प्रूफ दिखाती हूँ कैसे पोस्टपोन होकर टेन से ट्वेल्व तक हो गई। तो देखिए जो स्टेनोग्राफर था उसका जो पे स्केल कह सकते हो nine thou-, nine thousand three hundred to thirty four thousand eight hundred तक जो सैलरी था ग्रेड सी का। ग्रेड डी का जो सैलरी था five thousand two hundred to twenty thousand two hundred तक। तो देखते हैं हम जो देखिए जो राइटन एग्ज़ाम होने वाला था अप्रैल को, मई को होने वाला था, मई फाइव से शुरू होने वाला था, वो पोस्टपोन होकर कोविड नाइन्टीन तरफ से पोस्टपोन होकर जो सितंबर टेन से स्टार्ट होगी। तो देखिए देख सकते हो SSC का जो Stenographer Exam date आपका टेन टू ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी में अनाउंस हो चुकी है, एग्ज़ाम होगा। तो आप प्रिपेयर कर लीजिए दोस्तों। देखिए और जो Admit Card होगी आपका टेन, टेंथ सितंबर है तो आपका Admit Card जो होगी तो फोर डेज बिफोर आ, आ सक, आएगा। तो देखिए दोस्तों हम देखते हैं तो फोर डेज बिफोर आपका Admit Card डाउनलोड करके आप एग्ज़ाम पे जा सकते हो। तो देखिए सितंबर टेंथ से ट्वेल्व तक होगी एग्ज़ाम। तो उसका जो रिजल्ट का डिक्लेरेशन अभी तक नहीं हुआ है, तो रिजल्ट कब डिक्लेरेशन होगा एग्ज़ाम के बाद यहाँ पर तो डेट आएगा, कहाँ पर रिजल्ट का डिक्लेरेशन डेट आएगा। तो देखते हैं। यह था देखिए स्टेनोग्राफर का जो Exam date पोस्टपोन होकर सितंबर टेन से ट्वेल्व तक हो गई। तो आपको टेंशन होगी क्या आ, कब स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम होगी, ग्रुप सी और ग्रुप डी, जो ग्रुप सी ग्रुप डी हो तो कब एग्ज़ाम होगी, तो टेन से ट्वेल्व तक आप सितंबर के एग्ज़ाम दे सकते हो। तो उसका सिलेबस हम देखते हैं, तो सिलेबस देखने के लिए चाहते हो तो देखिए सिलेबस हम जो दो, दो सौ मार्क का एग्ज़ाम होगी और दो सौ मार्क में देखिए मैं सिलेबस दिखा रही हूँ।
देखिए जो जनरल इंग्लिश एंड इंटेलिजेंस आपका 50 आएगा, तो 50 क्वेश्चंस आएगा 50 मार्क्स का। जनरल अवेयरनेस 50 क्वेश्चंस आएगा 50 मार्क्स का। और इंग्लिश लैंग्वेज जो आएगा 100 क्वेश्चंस 100 मार्क का, जो 2 आवर्स आपका टाइम दिया होगा। तो देखिए टाइम आपका होगा 2 आवर्स, 200 क्वेश्चंस 200 मार्क 2 आवर्स में देनी होगी। तो चलते हैं, देखते हैं, हो गया 120 मिनट्स यानी 2 आवर्स का। और स्टेनोग्राफर का जो सिलेबस का देखिए, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग का सिलेबस आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट मार कर रख सकते हो। देखिए मैं दिखा रही हूँ एक एक जो सिमिलरिटीज, जजमेंट, डिसिमिलरिटीज, एनालॉगीज, ये सब चलाया जो आपका रीजनिंग पार्ट में आया। तो अवेयरनेस पार्ट में भी देख सकते हो, अवेयरनेस पार्ट में भी देख सकते हो, ये सब आया अवेयरनेस का। और इंग्लिश सेक्शन में भी देख सकते हो, जो इंग्लिश का सेक्शन है इसमें भी ग्रामर, वोकाबुलरी, एंटोनिम, सिनोनिम और कई भी सारे पैसेज आ गया। तो देखिए, तो उसका बाद हम देखते हैं। तो आप बुक खरीदना चाहते हो तो कौन सा बुक खरीदना आपको सही होगी, तो मैं रिकमेंड करना चाहूँगी कि देखिए क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए आप आर एस अग्रवाल का ले सकते हो, और क्विकर मैथमेटिक्स के लिए एम तारा का ले सकते हो। तो इंग्लिश ग्रामर के लिए कई सारा ऑथर दिया हुआ है, देखिए एक एक ऑथर आप देख लीजिए। आप इस बुक को आ, आ, लेकर आप पढ़ाई कर सकते हो, अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो स्टेनोग्राफर एग्जाम के लिए। तो देखिए एक एक दिखा रही हूँ। तो जैसे ही Admit Card आएगा तो मैं और एक वीडियो आपका स्टेनोग्राफर तरफ से मैं अपलोड करूँगा, ताकि आपको पता चले कि स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम का Admit Card आ चुकी है। और ई कॉल ई कॉल लेटर आएगा भी तो मैं अपलोड कर दूँगा। तो इस चैनल, इस अपलोड को देखने के लिए तो आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं अपलोड करने के बाद आपका पास नोटिफिकेशन तरफ से पहुँच जाएगी और आप एग्ज़ाम अच्छे से दे सकोगी। तो thank you for watching this videos.